Hello friends, welcome back to our channel Andhra cook. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ garlic Chicken की रेसिपी। इसके लिए पहले हम टमाटर और प्याज का पेस्ट बना लेंगे। टमाटर और प्याज के पीसेस ऐसे काट लीजिए और ग्राइंड कर लीजिए। देखिए ये ऐसा रहेगा पेस्ट। और हम पैन लेंगे, उसमें हम डालेंगे तेल। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद तेज पत्ता डालेंगे, दो लौंग डालेंगे और, और थोड़ी चॉप की हुई garlic डाल लेंगे, थोड़ी बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अच्छे से सौटा कर लेंगे। सौटा करने के बाद इसमें हम डालेंगे टमाटर और प्याज का पेस्ट। इसमें थोड़ा सोया सॉस डालेंगे और थोड़ा जिंजर गार्लिक पेस्ट, नींबू का जूस डालेंगे, आधा टीस्पून लाल मिर्च डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालिए और इसे अच्छे से सौटा कर लें। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी डालिए। हमने इसमें थोड़ा सा पानी डाला है और इसमें थोड़ा गरम मसाला डाल रहे हैं। इसे भी अच्छे से सौटा कर लें। सभी मसालों की कच्ची बू जाने तक हमें पकाना है। देखिए अच्छी खुशबू आ रही है। इसमें हम डालेंगे chicken के पीसेस। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है। अगर आपको इस रेसिपी के बारे में कोई भी डाउट हो तो हमें आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। chicken अच्छे से गलने के लिए इसे 15 मिनट्स तक पकाइए। इसमें हम थोड़ी सी हरी धनिया के पत्ते डालेंगे और थोड़ा बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे। एक मिनट के लिए पका के इसे सर्व कर लीजिए। देखिए कितना मज़ेदार और टेस्टी लग रहा है हमारा garlic Chicken. ज़रूर ट्राई कीजिए। ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Andhra Cook और लाइक शेयर करना मत भूलिए। Thanks for watching our video.